ये बड़ी और एहम जानकारी इस वक्त की आपको उत्राखंट से बता रहे हैं जोहां लगातार बीजेपी को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है बता दे कि 5 लोगसबा सीटों पर कौँंटिंग हो रही है रही है और 5 लोगसबा सीट से बाजपा प्रत्याशी इस वक्त आगे है बता दे कि उत्राखन में 5 लोगसबा सीटे और सभी पे बीजेपी की बड़ा तयार जैटम्ता करीब 1,18,000 वोटों से आगे चल रहे है वही नैनिताल उधम सिंग नगर सीट से भी भाजपा बढ़त करती हुई नज़र आ रही है प्रत्याश्री अजय बट 2,70,332 वोटों से इस वक्त बढ़त बनाये हुए है हरद्वार लोगसभा सीट की अगर बात कर ले तो यहां भी बीजेपी आगे नज़र आ रही है बाचो सीटों पर बीजेपी आगे चल रही है बीजेपी के पक्ष में ये रुजान सामने आ रहे है तीवी से बीजेपी प्रत्याशी इस वक्त आगे है और कई हजार वोटों का जो अंतराल है वो देखने को मिल रहा है माला राज लक्षमी श्वाह करीब 1,43,215 वोटों से इस वक्त आगे होते हुई नज़र आ रही है अब गड़वाल लोगसभा सीट के अगर बात करें तो इस सीट से भी बीजेपी प्रत्याशी इस वक्त आगे है ये बड़ा अपडेट सामने आ रहा है अनिल बलूनी 1,15,157 वोटों से इस वक्त आगे चल रहे हैं अलमोरा लोगसभा सीट से भी भाजपा प्रत्याश्री बढ़त बनाए हुए हैं ये बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं बतादे कि प्रत्याश्री इस वक्त आगे बड़ा अपडेट सामने आ रहा है हरुद्वार लोगसभा सीट के अगे बात चल ले तो यहां पर भी भाजपा बढ़त बनाए हुए नज़र आ रही है तुरेंद्र सिंग रावर जो की बीजेपी प्रत्याश्री है वो 71,736 वोटो से इस वक्त आगे नज़र आ रहे है उत्राखंट के अगर बात कर ले तो पाचो लोगसभा सीटों पर जो काउंटिंग है जो मतगरना है वो लगातार जारी है और पाचो सीटों पर अभी बीजेपी सबसे आगे नज़र आ रही है पाचो सीटों पर बीजेपी के जो प्रत्याश्री है वो बढ़त बनाते हुए देखे जा सकते हैं फिर चाहे टीवी लोगसभा सीट की बात हो गड़वाल लोगसभा शेत्रों हो लगातार जो उमीद्वार है वो बढ़त के साथ आगे बढ़ रहे है गड़वाल लोगसभा सीट से भी बीजेपी परत्याश्री आ गे जाते हुए नज़राए रहे है गड़वाल लोकसवा सीट से बीजेपी प्रत्याश्री अनिल बलूनी 1,157 वोटों से इस वक्त आगे नज़रा रहे हूं